दोस्तों, आज चाइना ने भारत के खिलाफ एक ऐसा कदम चला है जो आने वाले समय में भारत को बहुत ही ज़्यादा भारी पड़ने वाला है। आप सभी ये बात जानते हो कि इस समय चाइना लगातार भारत को चारों तरफ़ से घेरने की कोशिश में लगा हुआ है। चाइना ये चाहता है कि भारत के पड़ोसी देशों के अंदर अपने सैन्य अड्डे को बनाया जाए और इस मिशन को सक्सेसफुल बनाने के लिए चाइना लगातार भारत के पड़ोसी देशों को पैसा देता रहता है। और अगर ये देश चाइना के पैसे को नहीं दे पाते हैं तो चाइना इन देशों से इन्हीं के देश के अंदर सैन्य अड्डे की मांग कर लेता है और मजबूर होकर भारत के पड़ोसी देशों को ये सैन्य अड्डा चाइना को देना ही पड़ता है। लेकिन आज जो खबर आई है, इसने भारत की टेंशनों को बहुत ही ज़्यादा बढ़ा दिया है, क्योंकि अब चाइना की एंट्री बांग्लादेश में हो चुकी है, क्योंकि चाइना की कुछ कंपनियों ने बांग्लादेश के अंदर शेख हसीना पोर्ट को डेवलप किया है और इस शेख हसीना पोर्ट की लोकेशन भारत के लिए बहुत ही ज़्यादा महत्वपूर्ण है, क्योंकि इस शेख हसीना पोर्ट से काफ़ी पास में हमारा एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप पड़ता है और इसी एपीजे अब्दुल कलाम द्वीप से हम अपनी मिसाइलों का परीक्षण करते हैं और बांग्लादेश के इस पोर्ट से श्री हरिकोटा भी बहुत ही ज़्यादा पास पड़ता है, जहाँ से हम अपनी सैटेलाइट को लॉन्च करते हैं। और इस पोर्ट की मदद से चाइना काफ़ी आसानी से भारत की मिसाइलों के डेटा को इकट्ठा कर सकेगा। और इस समय जो बांग्लादेश के अंदर ये शेख हसीना पोर्ट बनाया गया है, इस पोर्ट पर एक बार में छह पनडुब्बी और आठ युद्धपोतों को तैनात भी किया जा सकता है। और इस पोर्ट को बनाने में जितना भी पैसा खर्च हुआ है, वो सभी चाइना की तरफ़ से किया गया है। जिससे अब होगा क्या कि चाइना अपने युद्ध पोतों को और अपनी पनडुब्बियों को बांग्लादेश के अंदर भी डॉक करना शुरू कर देगा। और जो चाइना श्रीलंका के अंदर अपने रिसर्च वेसल लाता रहता है, सेम टू सेम इसी तरीके से अब चाइना बांग्लादेश के अंदर भी अपने रिसर्च वेसल ला सकेगा। लेकिन अभी ऐसा होने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम है, क्योंकि इस समय बांग्लादेश के अंदर प्रो इंडियन सरकार है। लेकिन अगर शेख हसीना की सरकार चली गई तो जो बांग्लादेश के अंदर दूसरी पार्टी है वो प्रो चाइना पार्टी है। और अगर दूसरी पार्टी सत्ता में आती है तो डेफिनेटली हमको ये ज़रूर देखने को मिलेगा कि चाइना अपनी पनडुब्बियों को और अपनी रिसर्च वेसल को बांग्लादेश के अंदर लाना शुरू कर देगा, जिससे चाइना काफ़ी आसानी से भारत की जासूसी कर सकेगा। और यदि इस पोर्ट पर चाइना अपना कब्जा जमाने में सफल हो जाता है तो इस पोर्ट की वजह से हमारे अंडमान द्वीप समूह पर भी खतरा आ जाएगा, क्योंकि बांग्लादेश के इस पोर्ट से हमारे अंडमान द्वीप भी काफ़ी ज़्यादा पास में पड़ते हैं।